Hello everyone, welcome to the my channel. आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है Chapter 15 Temperature, और टेम्परेचर के ब्रेन टीजर को हम लोग इसमें सॉल्व करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से बस एक ही निवेदन है, एक ही अनुरोध है कि अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं अपने दोस्तों एवं रिलेटिव के साथ शेयर करें ताकि इससे उनका भी फायदा हो सके। तो चलिए अब हम लोग ब्रेन टीजर के क्वेश्चन को देखते हैं। ब्रेन टीजर का जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो क्या है, टिक द करेक्ट आंसर, मतलब जो सही आंसर है उस आंसर को हम लोगों को टिक करना है, उस आंसर को हम लोगों को बताना है। तो जो क्वेश्चन नंबर 1 का ए है वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है वाटर फ्रीजेज एट, कह रहा है वाटर जो फ्रीज होता है या जम, मतलब पानी जो जमता है। तो इसमें ऑप्शन है 0 डिग्री सेल्सियस, 0 डिग्री फ़ारेनहाइट और 32 डिग्री सेल्सियस एंड 100 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा answer option number 1, 0 degree Celsius. 0 degree Celsius में वाटर फ्रीज होता है। क्वेश्चन नंबर जो बी है उसको क्या कह रहा है, उसको देखिए पढ़ते हैं हम लोग। तो कह रहा है which of the following would a thermometer display on a very hot day. कह रहा है कि बहुत गर्मी का दिन है, उस गर्मी के दिन में जो थर्मामीटर है वो क्या मेजर, क्या डिग्री सेल्सियस डिस्प्ले करेगा। तो क्या करेगा, जितना ज़्यादा गर्मी उतना ज़्यादा डिग्री। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, 47 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब सी नंबर क्या है, सी नंबर जो है वो कह रहा है 28.5 degree Celsius equal to how many degree Fahrenheit. तो इसको हम लोगों को कन्वर्ट करना होगा और कन्वर्ट करके बताना होगा कि कितना डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। तो सेल्सियस स्केल से फ़ारेनहाइट को कन्वर्ट करने का क्या स्टेप था, इसमें हम लोग पहले नाइन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जो 28.5 है उसको फर्स्ट स्टेप में मल्टीप्लाई करना है नाइन बाई फाइव से। ठीक है, अब ये 5 से इसको काटते हैं, कट जाएगा तो ज़रूर काटेंगे, ठीक है ना। तो ये कटेगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, उसके बाद यहाँ 3 और ये 5, तो 35 बचा, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, और यहाँ डेसिमल है तो यहाँ हम लोग डेसिमल दे देते हैं। तो इसको हम लोगों ने काटा तो यहाँ पर हम लोगों का आया 5.7 मल्टीप्लाई 9। तो 5.7 को लाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री का 3, हाथ में लगा 6, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव और सिक्स फिफ्टी वन, तो ये हुआ 51.3। ये था फर्स्ट स्टेप, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। सेकेंड स्टेप में क्या करना है, इस 51.3 में हम लोगों को 32 ऐड करना है। तो जब 32 ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा पॉइंट थ्री टू और वन थ्री और फाइव थ्री एट, तो ये हो गया 83.3। ये होगा हमारा आंसर, मतलब कि ऑप्शन नंबर जो 1 है वो इसका आंसर हो जाएगा।
अब इसका डी नंबर को देखते हैं, डी नंबर में क्या कह रहा है, तो डी नंबर जो है वो कह रहा है 100 division on a Celsius scale thermometer is equal to, कह रहा है कि सेल्सियस स्केल में जो 100 डिवीजन होता है वो बराबर है fill in the blanks division in a Fahrenheit scale thermometer, thermometer के कितने डिवीजन के बराबर है। तो इसका आंसर में बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, बहुत लोग लिख देते हैं 212 इसमें आंसर, लेकिन ये 212 जो है वो इसका आंसर सही नहीं है, वो इसका गलत आंसर है। यहाँ डिवीजन की बात की गई है, डिवीजन मतलब जो 0 से लेके 100 के बीच का जो है वो कितना है सेल्सियस स्केल में, वो 100 है। तो फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होगा, तो फ़ारेनहाइट में हमारा जो हाईएस्ट होता है वो होता है 212 और जो शुरुआत होता है वो होता है 32 से। तो हम लोग इसमें 212 में 32 माइनस करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा 180, यानी कि इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 2 180, ना कि 212। 212 इसका गलत आंसर है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब इसके ई नंबर को बनाते हैं हम लोग, ई नंबर को सॉल्व करते हैं। ई नंबर जो कह रहा है वो कह रहा है 120.2 degree Fahrenheit equal to how many degree Celsius, मतलब कि हम लोगों को यहाँ फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में कन्वर्ट करना है। तो फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले जो हम लोग स्टेप करते थे वो क्या करते थे, जो भी दिया हुआ है उसमें से हम लोगों को 32 माइनस करना है। तो इसमें से जब 32 माइनस करेंगे तो क्या आएगा, पॉइंट टू, दस में से दो गया आठ और यहाँ ग्यारह में से तीन गया आठ, ये आया 88.2। अब ये जो 88.2 आया, इस 88.2 में हम लोगों को मल्टीप्लाई करना है कितने से, फाइव बाई नाइन से, नाइन बाई फाइव से नहीं करना है, कितने से करना है, फाइव बाई नाइन से। उसके बाद इसको काट देंगे, कटेगा तो, तो नाइन वन जा नाइन और ये नाइन नाइन जा एट्टी वन, यहाँ सेवन और टू पॉइंट है तो पॉइंट दे दिया, तो नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो ये कट गया हमारा। तो यहाँ क्या बचा, 9.8 मल्टीप्लाई 5। अब 9.8 में 5 को मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव एट जा फोर्टी का जीरो, हाथ में हमारे पास कितना बचा चार, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव और चार फोर्टी नाइन। अब यहाँ एक डेसिमल है तो एक से डिजिट से पहले डेसिमल, तो 49.0, मतलब कि ये 49.0 है वो किसके बराबर है, 49 के बराबर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, 49, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 की ओर बढ़ते हैं ब्रेन टीजर के। ब्रेन टीजर के क्वेश्चन नंबर 2 में हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को करना है फिल इन द ब्लैंक्स, मतलब खाली स्थान को भरना है। तो क्वेश्चन नंबर 2 का जो ए है वो क्या कह रहा है, temperature is the measure of fill in the blanks, और यहाँ पर भी फिल इन द ब्लैंक्स है, ये गलती से लिखा गया है, ठीक है ना, fill in the blanks of a body. तो टेम्परेचर जो है वो बॉडी के किस चीज का मेजर है, तो यहाँ पर होगा हॉटनेस और ये कोल्डनेस जो कि पहले से यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसका आंसर होगा हॉटनेस और कोल्डनेस। उसके बाद बी नंबर में क्या कह रहा है, we use a thermometer to measure the fill in the blanks of a body. हम लोग थर्मामीटर का यूज करते हैं बॉडी के किस चीज़ को मापने के लिए, तो बॉडी को टेम्परेचर को मापने के लिए। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो होगा टेम्परेचर। उसके बाद जो सी नंबर है वो सी नंबर क्या है, a doctor uses a fill in the blanks thermometer to measure the temperature of a patient. Patient के टेम्परेचर को मापने के लिए डॉक्टर कौन से थर्मामीटर का यूज करता है, उस थर्मामीटर को क्या कहते हैं, तो यहाँ हो जाएगा क्लिनिकल थर्मामीटर। उस थर्मामीटर को हम लोग क्या बोलते हैं, क्लिनिकल थर्मामीटर। उसके बाद जो डी नंबर है वो क्या कहता है, Celsius and Fahrenheit are the two fill in the blanks used in a thermometer. Celsius और फ़ारेनहाइट दो क्या चीज़ है जो थर्मामीटर में यूज किया जाता है, तो वो क्या है, टू स्केल्स। तो Celsius and Fahrenheit are the two scales used in a thermometer. उसके बाद जो ई नंबर है वो क्या कर रहा है, 212 degree Fahrenheit is the fill in the blanks point of water in the Fahrenheit scale. मतलब फ़ारेनहाइट स्केल में जो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है वो वाटर का कौन सा पॉइंट है, फ्रीजिंग है या बॉइलिंग है, तो क्या पॉइंट है, बॉइलिंग है। तो यहाँ पर हो जाएगा बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर। उसके बाद F number, the fill in the blanks scale is used in a clinical thermometer. Clinical thermometer में कौन सा स्केल यूज किया जाता है, तो ये देखिए ये जगह के हिसाब से और डॉक्टर के हिसाब से। तो देखिए क्या बोल रहा था कि ये जो एफ नंबर है इसमें कह रहा है the fill in the blanks scale is used in a clinical thermometer. मतलब क्लिनिकल थर्मामीटर में कौन सा स्केल यूज किया जाता है, फ़ारेनहाइट स्केल या बॉइलिंग या सेल्सियस स्केल। तो मैं कह रहा था कि ये जो है ये जगह और डॉक्टर के हिसाब से डिपेंड करता है। यहाँ पर हम लोग सेल्सियस स्केल का भी थर्मामीटर में यूज होता है या यूज किया जा सकता है या फ़ारेनहाइट स्केल का भी, लेकिन हम लोगों को जो आंसर में दिया है वो दिया है फ़ारेनहाइट स्केल, तो हम लोग यहाँ पर फ़ारेनहाइट स्केल ही लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद जो जी नंबर क्वेश्चन है वो क्या है, zero degree Celsius equal to how many degree Fahrenheit and two hundred degree Fahrenheit equal to how many degree Celsius. तो ये देखिए ये जो जीरो डिग्री सेल्सियस है वो सेल्सियस स्केल का सबसे लोएस्ट पॉइंट है, मतलब कि फ्रीजिंग पॉइंट है। तो जो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ फ़ारेनहाइट होता है वो क्या होता है, वो 32 होता है। तो ये इसके इक्वल टू क्या हो जाएगा, zero degree Celsius equal to क्या होगा, 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। उसी तरह हम लोग यहाँ आते हैं, ये जो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है वो फ़ारेनहाइट स्केल का क्या है, बॉइलिंग पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट है। तो इसका जो आंसर होगा वो सेल्सियस स्केल का हाईएस्ट पॉइंट होगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, 100 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर हमारा question number two fill in the blank समाप्त हुआ। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो कह रहा है convert the following temperature into the other scale. मतलब जो टेम्परेचर दिया गया है उसको आप अदर स्केल में कन्वर्ट कीजिए। कहने का मतलब अगर सेल्सियस में दिया हुआ है तो आप फ़ारेनहाइट स्केल में कन्वर्ट कीजिए, और अगर फ़ारेनहाइट स्केल में दिया हुआ है तो आप सेल्सियस स्केल में कन्वर्ट कीजिए। तो यहाँ पर जो ए नंबर है वो दिया हुआ है हमारा सेल्सियस स्केल में, तो हम लोग सेल्सियस स्केल को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करेंगे। तो सेल्सियस स्केल को फ़ारेनहाइट में स्केल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले नाइन बाई फाइव से उसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग सेवेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन बाई फाइव से। अब ये फाइव वन जा फाइव और ये फोर्टीन, तो ये कट गया। यहाँ पर क्या बचा, फोर्टीन इंटू नाइन। तो फोर्टीन इंटू नाइन क्या हो जाएगा, फोर्टीन इंटू जो नाइन होगा वो होगा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। वो क्या होगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। अब ये जो वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स आया, इसको सेकेंड स्टेप में हम लोगों को थर्टी टू से ऐड करना है। तो जब वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स को थर्टी सिक्स से ऐड करेंगे तो सिक्स और टू एट, थ्री और टू फाइव और ये वन। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, वन हंड्रेड फिफ्टी एट डिग्री फ़ारेनहाइट। ये हो गया इसका आंसर। अब इसका बी नंबर को देखते हैं। बी नंबर क्या कह रहा है, बी नंबर कह रहा है वन हंड्रेड फोर डिग्री फ़ारेनहाइट। मतलब यहाँ पर फ़ारेनहाइट में दिया हुआ है और हमको फ़ारेनहाइट को कन्वर्ट करना है तो सेल्सियस स्केल में कन्वर्ट करना है। तो इसमें क्या था, सबसे पहले सबसे पहले जो वन हंड्रेड फोर है इसमें हम लोग थर्टी टू को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो फोर में से टू गया टू और टेन में से थ्री गया सेवन, ये आ गया सेवेंटी टू। अब इस सेवेंटी टू को हम लोग को फाइव बाई नाइन से मल्टीप्लाई करना है। तो नाइन एट जा सेवेंटी टू, यहाँ क्या बचा एट मल्टीप्लाई फाइव, तो एट फाइव जा क्या हो जाएगा फोर्टी। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा फोर्टी डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब इसमें क्वेश्चन नंबर सी को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सी क्या है, तो जो क्वेश्चन नंबर सी है वो कह रहा है जीरो डिग्री सेल्सियस। तो अभी हम लोग फ़ारेनहाइट स्केल में पढ़े, फिल इन द ब्लैंक्स में पढ़ा, क्या पढ़ा, zero degree Celsius equal to how many degree Fahrenheit. तो इसका डायरेक्ट आंसर हम लोग लिख सकते हैं थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे तो भी हमारा थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट ही आएगा। तो चलिए देख लेते हैं। पहले तो हमको जीरो को मल्टीप्लाई करना है किससे, नाइन बाई फाइव से। तो जब जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, जीरो। फिर इस जीरो में क्या जोड़ेंगे, थर्टी टू। तो जीरो में थर्टी टू जोड़ेंगे क्या आएगा, थर्टी टू। तो ये हो गया थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, तो इसका आंसर हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। ठीक है ना। अब आता है इसमें डी नंबर। डी नंबर क्या है, fifteen degree Celsius. Fifteen degree Celsius है, इसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है। तो फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले नाइन बाई फाइव से मल्टीप्लाई, ये फाइव थ्री जा फिफ्टीन कट गया, ये थ्री नाइन जा क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा क्या हो गया ट्वेंटी सेवन। अब इस ट्वेंटी सेवन को क्या करना है हम लोगों को, थर्टी टू से जोड़ देना है। तो ट्वेंटी सेवन को थर्टी टू से जोड़ेंगे सेवन टू नाइन और थ्री टू फाइव, तो यहाँ हो जाएगा fifty nine degree Fahrenheit answer.
अब आगे है क्या, एफ ई नंबर में 59 डिग्री फ़ारेनहाइट, 59 डिग्री फ़ारेनहाइट को कन्वर्ट करना है सेल्सियस स्केल में। अभी आंसर निकाले थे हम लोग, ठीक है। चलिए फिर भी कर, करते हैं। 59 को सबसे पहले 32 से माइनस करेंगे तो 9 2 7 और 5 में तो हो गया 2। अब इस 27 को हम लोग फाइव बाई नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो ये क्या हो गया थ्री मल्टीप्लाई फाइव, तो three multiply five equal to fifteen degree, तो 15 डिग्री सेल्सियस हो गया हमारा यहाँ पर आंसर। उसके बाद जो इसमें लास्ट क्वेश्चन है वो क्या है, वो है 9 डिग्री सेल्सियस। 9 डिग्री सेल्सियस को हम लोगों को फ़ारेनहाइट स्केल में कन्वर्ट करना है। तो 9 को करना है तो सबसे पहले हम लोग इसमें मल्टीप्लाई करेंगे नाइन बाई फाइव से, तो नाइन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं। तो नाइन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो मल्टीप्लाई हो, ये तो कटेगा नहीं फाइव नाइन से, तो इसको काटेंगे तो ये हमारा डेसिमल में आएगा। तो चलिए काटते हैं, फाइव वन जा फाइव, चार बचेगा तो फाइव एट जा फोर्टी, तो वन पॉइंट एट, तो वन पॉइंट एट मल्टीप्लाई नाइन, तो नाइन एट जा सेवेंटी टू का टू, हाथ में लगा सेवन, नाइन वन जा नाइन और सेवन सिक्सटीन, तो ये आया सिक्सटीन पॉइंट टू। अब इस सिक्सटीन पॉइंट टू में हम लोग थर्टी टू को ऐड कर देंगे, तो सिक्सटीन पॉइंट टू में जब थर्टी टू को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये पॉइंट टू है, सिक्स और टू एट हो गया, थ्री और वन फोर, तो ये forty eight point two eight, eight point two degree Fahrenheit ये होगा इसका आंसर। यहाँ पर हमारा चैप्टर 15 का ब्रेन टीजर भी समाप्त हो गया। ब्रेन टीजर में हमारा इतना ही क्वेश्चन था। तो अब आखिरी में आप सभी से बस यही अनुरोध है कि अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं अपने दोस्तों एवं रिलेटिव के साथ शेयर करें ताकि इस वीडियो से उनका भी कुछ बेनिफिट हो सके। तो अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हम लोग चैप्टर 16 ट्रायंगल का लेकर के आएंगे।